I am going to discuss here, fond of, जो कि इत फ्रेज होती है, डिसन, fond of का मतलब होता है, शोकी या फिर शोक, चलिए प्रैक्टिस करते हैं, मैं स्कूल जाने का सोकीन हो, वे खाना बनाने की सोकीन है, तुम किसी के सोकीन हो, मैं इंग्लिश बूनने का सोकीन हो, और डिसन, अगर आप पास्ट में सं and work का यूज कर सकते हैं, जैसे, वे स्कूल जाने का सोकीन था, वे खाना बनाने की सोकीन थी, वे मुवी देखने का सोकीन था, मैं संगीत का सोकीन हो, I am fond of music, thank you.